हेलो दोस्तों, मैं पप्पू और आज इस video में हम जानेंगे कुपोषण, जिसे इंग्लिश में कहते हैं मल न्यूट्रिशन। तो देखिए, जब शरीर को आवश्यक मात्रा में पोषक तत्व नहीं मिलते हैं तो इस स्थिति को कुपोषण कहते हैं। यानी कुल मिलाकर कहा जाए तो शरीर को अगर जितना भोजन हमें चाहिए अगर उतना नहीं मिलता है तो आप समझ लीजिएगा कि उस स्थिति में कुपोषण हो जाएगा। पोषक तत्व यानी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण, साथ ही जल और रुक्षांश। ओके, ये जितना हमें चाहिए अगर उतना नहीं मिल पाते हैं तो समझ लीजिए कि उस हालात में हमें कुपोषण हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब इसके कुछ उदाहरण को देख लेते हैं। इसके कुछ उदाहरण देखिए। शरीर दुबला पतला हो जाता है और पसली की हड्डियां दिखाई देने लगती है। ठीक है, वृद्धि रुक जाती है एवं पेट फूल जाता है, यानी बच्चे की जो हाइट है वो रुक जाती है, वो ज़्यादा बढ़ नहीं पाते हैं एवं उनका पेट फूल जाता है। ठीक है, और दांत सड़कर गिरने लगते हैं और मानसिक रूप से कमज़ोर हो जाना, यानी दिमागी हालत से बच्चे कमज़ोर हो जाते हैं। ये जो कुपोषण है ना, अक्सर पाँच साल से कम उम्र वाले बच्चों में देखने को मिलता है। तो ये चीज़ आप आसानी से समझ गए होंगे। I hope इस video में आप क्लियरली समझ गए होंगे कि कुपोषण क्या होता है, इसके क्या उदाहरण है। तो चलिए मिलते हैं एक और नए video में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, टाटा।